Hey YouTube family welcome back to the channel guys कैसे हैं दोस्तों आप लोग? होप करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज आए हुए हैं Shaurya Honda शोरूम के जितने भी डिटेल्स हैं विद कॉन्टैक्ट नंबर्स वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे दोस्तों। तो गाइस आज आपके लिए लेके आए हैं ऑल न्यू 2022 की एक्स ब्लेड जो कि आपके सामने प्रेजेंट अभी ऑल न्यू कलर और ग्राफिक्स के साथ, जैसे कि आप देख सकते हो। तो गाइस ये जो कलर है ये है मैट ब्लैक Metallic, इसका ऑफिशियली नेम है और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है ये कलर। तो आज इस वीडियो में हम इस बाइक के बारे में फुल डिटेल रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि कंपनी ने इसमें क्या कुछ न्यू अपडेट्स प्रोवाइड किए हैं। बात करें इसके कलर्स के बारे में गाइस, तो कंपनी आपको फोर कलर्स ऑप्शन प्रोवाइड करती है, sport red, silver metallic, matte marble blue और जो अभी आपके सामने प्रेजेंट है मैट ब्लैक Metallic. तो गाइस हमारे चैनल पे रेड और ब्लू Metallic का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर वो कलर आपने नहीं देखा तो आप एक बार जाके वो दोनों बाइक्स को ज़रूर विजिट करें, वो कलर भी आपको पसंद आएगा। बात कर ले इस बाइक के बारे में गाइस, तो बहुत ही ज़्यादा क्लासी लग रही है देखने में, क्योंकि ये जो डार्क एडिशन के साथ ये आई है बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है, क्योंकि इसका जो ग्राफिक्स का कॉम्बिनेशन आप देखोगे एक्स ब्लेड रेड में और वाइट में आपका लिखा हुआ है फुल ग्राफिक्स, वो इसको बहुत ज़्यादा इन्हांस कर रही है। बात कर ले इसके स्पेसिफिकेशंस और इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, तो वो ज़्यादा कुछ चेंजेस आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो कोई भी न्यू अपडेट होंगे तो वो मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा। बात कर ले इसके प्राइसिंग के बारे में गाइस, तो येस गाइस इस वीडियो में मैं आपको अपने सिटी का ऑन रोड प्राइस बता दूंगा कि क्या चल रहा है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं गाड़ी के लुक्स के बारे में। तो आप जैसा कि देख सकते हैं इसका ऑल ओवर न्यू ग्राफिक्स जो कि आपको मिल रहा है रेड और वाइट के कॉम्बिनेशन के साथ। इसमें आपका ब्लैक का भी फिनिश हो जाएगा, आप देख सकते हो। ऐसे तो इसका नाम है ब्लैक Metallic, पर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा सिल्वर का वर्क मिल जाएगा देखने के लिए। थ्री डी लोगो में आपको बस होंडा का ब्रांडिंग मिलेगा और कहीं पर भी आपको three D logo company provide नहीं कर रही है। और ये सब आपके फाइबर बॉडी है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा इसका फ्यूल टैंक का कैप। ये फुल्ली आपको कार्बन फाइबर का फिनिश लगेगा, पर ये कार्बन फाइबर का सिर्फ फिनिश है, कार्बन फाइबर नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हो। और ये रही फ्यूल कैप। और बात कर ले इसके ऑल ओवर डिज़ाइंस के बारे में, तो सब जगह फाइबर्स का वर्क हुआ हुआ है। डिज़ाइंस में आपको रेड के ग्राफिक्स मिल जाएंगे देखने के लिए, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और हाँ गाइस, इसमें आपको सिर्फ 160 का जो ब्रांडिंग मिलता है वो सिर्फ यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। पूरी बाइक में आपको कहीं पर भी 160 लिखा हुआ नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको आपकी सीट के नीचे मिलेगा। और यहाँ पर अगर बात कर ले इस पिलियन के बारे में गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। दो स्प्लिट में ग्रैब रेल्स मिल जाते हैं। और ये रहा इसका टेल लैंप, तो वो मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। तो पहले सबसे पहले की दिखा देता हूँ। की कुछ इस तरह से है, दो की आपको मिल जाती है, होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है। और जैसे ही आप इग्निशन ऑन करेंगे तो आपका जो डी आर एल्स है विथ एलईडी हेडलैम्प्स इसमें आपको मिलते हैं। पीछे में भी आपको टेल लैम्प एलईडी में देखने के लिए मिल जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जब ब्रेक मारोगे तो आपका जो नीचे का ये जो नहीं जल रहा वो जलने लगेगा। तो अभी फ़िलहाल मैं अकेला हूँ, इस वजह से मैं आपको दिखा नहीं सकता। दो इंडिकेटर्स मिल जाते हैं बल में, यहाँ पर होंडा की ब्रांडिंग, यहाँ पर भी आपको एक लाइट मिल जाता है नंबर प्लेट के लिए, एक रिफ्लेक्टर नंबर प्लेट लगाने का प्लेसमेंट। और अभी कर देते हैं इसको बंद। और यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे में दो टायर हगर मिल जाते हैं आपको। यहाँ पर आपको जो टायर मिलता है वो आप लोग टायर देख लो। टायर में भी आपको जो टायर मिलते हैं वो मिलते हैं टीवीएस के टायर कंपनी आपको प्रोवाइड कर रही है। और टायर साइज़ के बारे में बात करें गाइस तो टायर साइज़ आपको दिखा देते हैं। 130 थर्टी बाई सेवेंटी और 17 इंच के आपको एलॉय मिल जाते हैं देखने के लिए दोस्तों। और यहाँ पर आपको डिस्क मिल जाता है 220 ट्वेंटी mm का। और यहाँ पर आपको मिल जाते हैं सिंगल पिस्टन कैलिबर्स। फ्रंट में आपको सिंगल पिस्टन मिलते हैं। ये रहा इसका एग्जॉस्ट। यहाँ पर आपको दो नोप मिल जाता है। यहाँ पर आपको हल्का सा क्रोम का कवर मिल जाएगा देखने के लिए। और यहाँ पर भी आपको क्रोम का ही फाइबर का वर्क मिलेगा दोस्तों। बात कर लेते हैं इसके फ्रंट लुक के बारे में। तो फ्रंट लुक से आपको पहले यहाँ पर सबसे पहले एक वाइजर मिल जाता है, होंडा की ब्रांडिंग, नंबर प्लेट लगाने का प्लेसमेंट, दो इंडिकेटर्स जो कि बल्ब में ही मिलते हैं। और इसमें आपको एडिशनल हज़ार लाइट का स्विच मिलता है दोस्तों, तो आपको मार्केट से नहीं लगाना पड़ेगा। नीचे में आपको एक डीआरएल मिल जाता है और गाड़ी स्टार्ट होते ही इसके एलईडी हेडलाइट सेटअप ऑन हो जाता है। और लुक आप देख सकते हो, फुल एग्रेसिव लुक कंपनी आपको प्रोवाइड करती है। तो लुक्स में कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी लुक्स वाइज। यहाँ पर इसका मडगार्ड मिल जाता है जो कि आप देख सकते हो बॉडी कलर से मैच है। पीछे का हल्का सा आपको मैट का फिनिश मिल जाता है, ब्लैक मैट का। यहाँ पर आपको company single channel ABS provide करती है दोस्तों। और यहाँ पर आपको जो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं जो कि आपको पहले ही मिलते थे। यहाँ पर आपको मिल जाता है डिस्क, डिस्क साइज मिल जाता है 276 mm का, एबीएस सेंसर मिल जाता है, डुअल पिस्टन कैलिबर्स मिल जाते हैं। तो गाइस इसमें आपको फ्रंट में डुअल पिस्टन मिलते हैं, रेयर में सिंगल पिस्टन कैलिबर मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो रेड का एलॉय में काम हुआ हुआ है, स्टिकर, इसको आप ग्राफिक्स बोल सकते हो। और टायर साइज़ के बारे में बात करें तो front tyre size eighty by hundred का, सेवनटीन इंच के आपके एलॉय हैं, दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाता है। और अगर बात कर लें इंजन के बारे में गाइस तो it's has one sixty two C C engine, four stroke है, एयर कूल्ड है, maximum P S thirteen point six seven B H P है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसका इंजन काउल जो कि आपको फाइबर मिलता है, टॉर्क आपको मिल जाता है फोर्टीन पॉइंट सेवन एन एम जो कि आपको मिलता है five thousand five hundred R P M में। नंबर्स ऑफ गियर्स आपको फाइव मिलते हैं, वन डाउन फोर अप। इसमें आपको cut off sensor company provide कर देती है जो कि आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी डोनेट कर देता है दोस्तों। तो ये तो बात हो गई इंजन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में गाइस। सीट के बारे में बात कर लेते हैं। सीट आपको कंफर्टेबल सीट कंपनी प्रोवाइड करती है। सीट हाइट आपको मिल जाती है सेवन नाइन्टी फाइव एम एम की, तो बहुत ईजी होगा आपको इसमें राइड करना। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिखा देते हैं दोस्तों। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको फुल डिजिटल में मिलता है। जैसे कि मैंने कहा था आपको साइड कट ऑफ सेंसर का आ, आ, जो डोनेट करता है वो आपके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में शो कर देगा। तो ये अब हट गया क्योंकि मैंने स्टैंड ऊपर कर दिया। इसमें आपको गियर इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। अभी यहाँ पर न्यूट्रल है, जैसे मैं गियर डाउन करूँगा तो वन टू थ्री करके ऑप्शन आ जाएगा। स्पीडोमीटर मिल जाता है, ऑडोमीटर मिल जाता है, फ्यूल गेज, टैकोमीटर यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको नंबर्स ऑफ ट्रिप्स आपको दो मिल जाते हैं जिसे आप चेंज कर सकते हो। टाइम मिल जाता है, होंडा की ब्रांडिंग मिल जाती है। यहाँ पर आपको मिल जाता है passing light, low beam, high beam indicator, horn मिल जाता है।
किल स्विच मिल जाता है, हज़ार लाइट का स्विच मिल जाता है और सेल्फ मिल जाता है। इसमें कंपनी आपको किक भी प्रोवाइड करती है दोस्तों, तो ये एक बहुत ही अच्छा फीचर आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। 160 सेगमेंट में आपको किक भी कंपनी प्रोवाइड करती है। तो ये तो बात हो गई गाड़ी के बारे में गाइज। अब बात कर लेते हैं मेन है इसका प्राइस। तो सबसे पहले बता देते हैं आपको इसका एक्स शोरूम प्राइस जो कि हमारे सिटी में चल रहा है one lakh nineteen thousand one hundred fifty seven. On road के बारे में बात करें गाइस तो ऑन रोड का जो प्राइस होता है वो सिटी टू सिटी वेरी करता है। हमारी सिटी में इसका ऑन रोड प्राइस चल रहा है लगभग one lakh forty four thousand के आसपास। आपकी सिटी में जो भी इसका ऑन रोड प्राइस चल रहा होगा मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइए। अगर अगर आप Giridih या Giridih के आसपास से बिलोंग करते हो तो आप हमारे शोरूम में आ सकते हैं। शोरूम की डिटेल्स हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं दोस्तों। तो फिर गाइस ये कलर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक एक कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय एंड टेक केयर।